Hello students, आज के tutorial में हम number line के help से addition सिखेंगे सबसे पहले हम apples का example लेंगे और उसी example को बाद मर number line के help से समझेंगे Suppose आपके पास 2 apples हैं और आपके friend ने आपको 3 apples और दिये तो आपके पास total हो गए 5 apples यह 5 apples हमने किस तरीके से count किये 1, 2, 3, 4, 5 तो इस तरीके से हमारा total हुआ 5 इसे हम इस तरीके से represent करेंगे 2, plus, यह है plus का sign 3, equal to 5 apples 1, 2, 3, 4, 5 तो इस तरीके से हमारे total apples हुए 5 इसी एक्जाम्पल को हम number line की हैप से समझेंगी हमारा एक्जाम्पल है 2, plus, 3, equal to 5 यह हमारी number line number line पर पहले हम 2 find करेंगे अब हम 3 find करेंगे अब हम 0 से 2 तक जाएंगे 0 से 1, 1 से 2 इसी तरह हम number line पर 0 से 3 तक जाएंगे 0 से 1, 1 से 2, 2 से 3 अब हम 2 और 3 को number line पर एक साथ add करेंगे यह हमारी number line सबसे पहले हम 0 से 2 count करेंगे फिर उसी के आगे 3 count करेंगे 0 से 1, 1 से 2 अब हम इसी के आगे 3 add करेंगे 1, 2, 3 अब हम यहां देखते हैं कि हम पहुच गए 5 तक अब हम इसे फिर से देखेंगे 1, 2 1, 2, 3 तो हमारा total addition हुआ 5 इसे हम repeat करते हैं 1, 2 1, 2, 3 इसे हम count करते हैं 1, 2, 3, 4, 5 हमारा total हुआ 5 अभी हमने देखा 2 plus 3 equal to 5 अब हम इसमें 2 add करेंगे और देखेंगे total कितना होता है इसके आगे हम और कितना add करेंगे 2 add करेंगे तो हम number line पर 1 और 2 count करेंगे 1, 2 अब हम 2 plus 3 plus 2 को number line पर count करेंगे 1, 2 1, 2, 3 1, 2 अब हम total count करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो इस तरीके से हमारा 2, 3, 2 का total हुआ 7 2, 3, 4, 5, 6, 7